एक गाँव में एक बुद्धिमान Bakri रहती थी। वह बहुत होशियार थी और सभी लोग उसे बहुत पसंद करते थे। उसी गाँव में एक चूहा भी रहता था जिसे Bakri बहुत पसंद करती थी। एक दिन चूहे ने Bakri को दोस्ती का प्रस्ताव दिया। Bakri ने जवाब दिया, मुझे तो तुम्हारी दोस्ती से कोई शिकायत नहीं है, परंतु दोस्ती करने से पहले तुम्हें मेरे कुछ सवालों के जवाब देने होंगे। चूहे ने सहमति दी और Bakri ने उससे पहला सवाल पूछा, जब कभी तुम्हें कोई खतरा हो तो तुम क्या करते हो? चूहे ने सोचा और फिर उत्तर दिया, मैं दौड़कर भाग जाता हूँ। Bakri ने उससे दूसरा सवाल पूछा, अगर कभी तुम्हारे साथ कोई भ्रमण करता है और तुम्हें उसका पता नहीं होता तो तुम क्या करते हो? चूहे ने फिर सोचा और उत्तर दिया, मैं घर जाता हूँ और अपने सुरक्षित स्थान पर रहता हूँ। Bakri ने उससे तीसरा सवाल पूछा, अगर तुम्हारे साथ कोई समस्या हो और तुम अकेले हो तो तुम क्या करोगे? चूहा ने सोचा और उत्तर दिया, अगर मैं अकेला हूँ तो मैं सोचता हूँ और समस्या का हल निकालने के लिए उपाय ढूंढता हूँ। Bakri ने समझा कि चूहा बहुत बुद्धिमान है और उसने सभी सवालों के सही जवाब दिए हैं। उसने चूहे को धन्यवाद दिया और उसे अपने साथ चलने के लिए आमंत्रित किया। चूहे ने भी इसे स्वीकार कर लिया और उन्होंने साथ मिलकर बहुत सारी खुशियाँ मनाईं। इस कहानी से हमें कुछ महत्वपूर्ण सीख मिलती है। पहली बात यह है कि हमें हमारे आसपास के लोगों से हमेशा सीखना चाहिए। Bakri ने चूहे से बहुत कुछ सीखा, जिससे उसे एक अच्छा नतीजा मिला। इसी तरह हमें भी दूसरों से सीखना चाहिए जिससे हमें जीवन में सफलता मिल सके। दूसरी बात यह है कि हमें दूसरों की ताकतों के बारे में सोचना चाहिए और उनका सम्मान करना चाहिए। चूहा अपनी तेज दौड़ की मदद से बहुत कुछ कर सकता था, जबकि Bakri की शक्ति उसकी सोच और बुद्धिमानी में थी। हमें दूसरों की ताकतों को समझना चाहिए और उन्हें उनकी ताकतों के आधार पर सम्मान देना चाहिए। इस कहानी से हमें यह भी सीख मिलती है कि हमें अपनी समस्याओं के समाधान के लिए अपने दिमाग का सही उपयोग करना चाहिए। Bakri ने अपनी बुद्धिमानी का उपयोग करके अपनी समस्या का समाधान निकाला। इसी तरह हमें भी अपने दिमाग का सही उपयोग करके अपनी समस्याओं का समाधान निकालना। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
यदि आप पंचतंत्र की कहानियों, वीडियो और शॉर्ट फिल्मों का आनंद लेना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम नियमित रूप से नए और रोमांचक सामग्री अपलोड करते हैं, जो आपको मनोरंजन का एक नया अनुभव देते हैं। इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और हमें अपनी प्रतिक्रियाएं दें। आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि Facebook, Instagram और Twitter. धन्यवाद।